Hello everyone, very warm welcome to my channel Learning with Komal. तो आज की इस वीडियो में हम marketing के modern concept स्टडी करेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं टोटल सिक्स कॉन्सेप्ट्स हमें यहाँ पर गिवन है। तो फटाफट से हम इनकी स्टडी करेंगे, बहुत ही ईजी कॉन्सेप्ट्स है और फटाफट से हमारा ये टॉपिक कवर करेंगे। वीडियो को please like share and comment ज़रूर करें और marketing की पूरी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहाँ से आप ये सभी वीडियोज़ वॉच कर पाएंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पर हमको गिवन है modern concepts of marketing, जिसमें नंबर वन हमें गिवन है production concept. तो production concept हमसे क्या बोलता है कि products that are widely available and of low cost. कि यहाँ पर क्या होता है इस कॉन्सेप्ट में, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन किए जाओ, प्रोडक्शन किए जाओ, प्रोडक्ट्स जो है वो आपको वाइडली यानी कि बहुत ज़्यादा अवेलेबल हो जाएंगे और बहुत ही लो कॉस्ट पर। क्योंकि आप जब ज़्यादा प्रोडक्शन करते हो, मास प्रोडक्शन करते हो, तो पर यूनिट कॉस्ट हमारी, अ, काफ़ी कम हो जाती है, जिस वजह से कॉस्ट लो हो जाती है। बोला गया कि production concept जो है वो सबसे ओल्डेस्ट कंसेप्ट रहा है बिजनेस का। Consumers prefer availability and affordability, क्योंकि हम जानते हैं कंज्यूमर्स क्या प्रेफर करते हैं कि हमको प्रोडक्ट अवेलेबल हो हमारे नियर बाय स्टोर्स में या फिर हमारे कन्वीनियंट जगह पर, जहाँ पे भी वो, अ, अ, जो है आराम से आसानी से, अ, कुछ भी जो है वो प्रोडक्ट जो है वो खरीद पाए। तो अवेलेबिलिटी वो चाहते हैं, साथ में अफोर्डेबिलिटी भी चाहते हैं कि कम दाम में मिले। तो it held that consumer prefer product that are widely available and inexpensive. तो इससे हमें ये पता लगता है कि कंज्यूमर उसी चीज़, उन्हीं प्रोडक्ट्स को प्रेफर करते हैं जो ज़्यादा अवेलेबल हो, वाइडली तौर पे अवेलेबल हो और वो सस्ते भी हो। तो production said to be mainly concern with making as many units as possible. तो यहाँ पर इसीलिए, अ, ये कॉन्सेप्ट हमसे यही कहता है कि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ और सिर्फ प्रोडक्ट बनाने पे फोकस किया जाता है, मास प्रोडक्शन पे ही फोकस किया जाता है। उसके बाद by concentrating on producing maximum volumes, जब हम, अ, कॉन्सेंट्रेट करते हैं कि हमको ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम वॉल्यूम में प्रोडक्शन करना है, तो सच उस, उस वजह से क्या होता है, प्रॉफिटेबिलिटी भी मैक्सिमाइज होती है, क्योंकि आप इकोनॉमीज ऑफ सेल को एक्सप्लॉइट करते हो। कहने का ये मतलब है कि बेसिकली जब हम लार्ज वॉल्यूम में प्रोडक्शन करते हैं तो इससे क्या होता है, हमारी कॉस्ट लो हो जाती है, क्योंकि हम जानते हैं वो कैसे होती है, फिक्स कॉस्ट तो उतनी की उतनी ही आएगी, है ना, राइट। और जब आप उसी फिक्स कॉस्ट पे, सेम फिक्स कॉस्ट पे ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करोगे तो आपकी जो है, अ, फ़ायदा ज़्यादा होगा और कॉस्ट कम आएगी, जिसकी वजह से इकोनॉमीज ऑफ सेल हम अचीव, स्केल हम अचीव कर पाएंगे और इससे क्या होगा, प्रॉफिटेबिलिटी मैक्सिमाइज हो पाएगी।
उसके बाद सेकंड आता है product concept. Product concept हमें क्या बोलता है? Product that are of various qualities and features. Second concept आया कि हमको अब अपने प्रोडक्ट के ऊपर फोकस करना है, हमको अपनी प्रोडक्ट की क्वालिटी, उसके फीचर्स पर फोकस करना है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है वो क्रिएट करता है marketing मायोपिया, जो दिया है थियोडोर लेविट ने। तो marketing मायोपिया क्या होता है? marketing मायोपिया होता है बेसिकली मायोपिया, जिसको हम बोलते हैं कि दूर की दृष्टि, दूर की दृष्टि जो है आ, कम दिखाई देता है और पास पास का दिखाई देता है, राइट। marketing मायोपिया बेसिकली क्या है कि हम जो है शॉर्ट टर्म गोल्स की तरफ ध्यान देते हैं, वो marketing मायोपिया है, जिसमें हमें <clears throat> नज़दीक का तो दिखाई देता है लेकिन दूर का दिखाई नहीं देता, राइट। तो marketing मायोपिया भी कुछ इसी तरीके से है कि यहाँ पे हमें शॉर्ट जो है फीचर्स, शॉर्ट गोल्स पे ज़्यादा फोकस किया जाता है बजाय कि लॉन्ग टर्म गोल्स के। तो बोला गया कि product concept किस पे फेवर करता है? प्रोडक्ट्स पर फेवर करता है जो कि मोस्ट क्वालिटी ऑफर करता हो, परफॉर्मेंस, इनोवेटिव फीचर्स हो जिस प्रोडक्ट में। तो these organisation focus on making superior product. तो यहाँ पर product concept जो भी फॉलो करते हैं ऑर्गेनाइजेशन, वो ज़्यादा से ज़्यादा सुपीरियर प्रोडक्ट बनाते हैं, उनको इम्प्रूव करते हैं टाइम टू टाइम, और साथ में देयर प्रोडक्ट में start out as fully up to date and technical leaders. और फिर जो है अगर वो ऐसा करते हैं, लगातार अपने प्रोडक्ट को इम्प्रूव करते हैं, तो उनके जो प्रोडक्ट है वो टेक्नोलॉजी के मामले में टेक्निकल लीडर बन जाते हैं मार्केट के, यानी कि फुल्ली अप टू डेट रहते हैं। और they focus on product development, यहाँ पे प्रोडक्ट डेवलपमेंट पर ज़्यादा फोकस किया जाता है और फिर जो है ये क्वालिटी प्रोडक्ट के साथ मार्केट में एंटर करते हैं। नंबर थर्ड हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो है selling concept. Selling concept ये कहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा सेलिंग करो, ठीक है, हार्ड कोर सेलिंग यहाँ पे हमको करनी है। Know the customer so well that the product fit himself and sell. तो यहाँ पे कस्टमर को जानो अच्छी तरीके से और उसके अकॉर्डिंग का प्रोडक्ट बनाओ और बेचो। तो I can sell everything if I know how to sell it. तो मैं कुछ भी बेच सकता हूँ, सब कुछ बेच सकता हूँ अगर मेरे को पता है कि वो चीज़ मुझे कैसे बेचनी है। तो प्रोडक्ट अवेलेबिलिटी एक्सीड्स डिमांड, हम जानते हैं अगर प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी होगी इससे डिमांड तो बढ़ेगी हमारी। बिजनेस में focus on time on one time sales of goods rather than repeat business, है ना। तो बिजनेस जो है वो फोकस कर सकते हैं वन टाइम सेल्स पे बजाय कि रिपीट बिजनेस पे। तो डोमिनेटेड बाय सेलिंग ओरिएंटेशन, जब हम सेलिंग पे ध्यान दे रहे हैं, जब हम ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स पे फोकस कर रहे हैं, तो managerial view of marketing as a sales function. तो यहाँ पे जो है हम सेल्स फंक्शन ज़्यादा परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम marketing को कैसे देखते हैं कि हमको ये सेल्स फंक्शन है, marketing यहाँ पे क्या हो जाता है, एक तरीके का सेल फंक्शन हो जाता है। तो हम यहाँ पे सिर्फ उन्हीं चीज़ों पे ध्यान देंगे कि कैसे हमें प्रोडक्ट्स को बेचना है, क्या हमें डिस्काउंट दे के बेचना है, क्या हमको प्रमोशन करना है। जैसे इन्होंने बोला कि एग्जाम्पल दिया कि insurance company make policy and make it available to customer. तो इंश्योरेंस कंपनीज पॉलिसीज़ बनाती है और वो सभी कस्टमर्स के लिए अवेलेबल करती है। साथ में बोला गया selling concept hold that consumer and business मतलब selling concept जो है वो कंज्यूमर और बिजनेस दोनों को ही होल्ड करता है। If left alone, अगर वो अकेला रह गया, if left alone won't buy enough of organisation product the organisation promotion effort. कहने का यही मतलब है कि ऑर्गेनाइजेशन को अगर हार्डकोर selling करनी है तो उनको प्रमोशन भी करना पड़ेगा, एफर्ट्स भी लगाने पड़ेंगे। और ये ये भी अज्यूम करता है कि company has a whole battery of effective selling, कि कंपनी जो है एक तरीके की इफेक्टिव selling की पूरी बैटरी है और प्रमोशन टूल्स यहाँ पे हमारे को जो है ज़्यादा से ज़्यादा हम कस्टमर को ख़रीदने के लिए स्टाइमुलेट कर पाएंगे। प्रमोशन टूल्स यहाँ पे यूज़ किए जाते हैं बेसिकली। प्रमोशन टूल्स आप बोल सकते हैं एडवर्टीजमेंट करना, ज़्यादा से ज़्यादा ऑफर्स चलाने, ये सब आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं टेक्निक्स एज अ टूल्स। उसके बाद हमारा जो फोर्थ कॉन्सेप्ट आता है वो आता है marketing concept. Marketing concept कहता है कि प्रोडक्ट को कुछ इस तरीके से डिज़ाइन करो जो कस्टमर को सेटिस्फाई करे, कस्टमर की नीड्स को सेटिस्फाई करे। तो यहाँ पे कस्टमर को सेटिस्फाई करने के लिए प्रोडक्ट को डिज़ाइन किया जाता है। तो the sense is not to find the right customer for your product but to find the right product for your customer. यहाँ पे हमें ये नहीं देखना कि हमने तो प्रोडक्ट बना दिया अब उसके लिए कस्टमर ढूंढो, हमें यहाँ पे बल्कि ये देखना है कि हमको अपने कस्टमर्स के लिए राइट प्रोडक्ट बनाना है। तो यहाँ पे फोकस किया जाता है नीड और वांट, हमारे जो टारगेट मार्केट है, हमारे जो कस्टमर है वो क्या चाहते हैं, उनकी नीड्स क्या है, और फिर हम उनका सेटिस्फेक्शन डिलीवर करने के लिए प्रोडक्ट बनाते हैं और अपने कॉम्पिटिटर से बेहतर बनाते हैं। तो इसीलिए marketing Concept जो है वो एक तरीके का कस्टमर सेंटर्ड कॉन्सेप्ट है, जहाँ पे uh, जो है सेंस और रिस्पॉन्ड फिलोसफी यूज़ होती है। उसके बाद societal concept की बात करते हैं तो product, those product which are safe for society, मतलब प्रोड्यूस, कहने का मतलब है कि वही प्रोडक्ट बनाओ जो सोसाइटी के लिए अच्छा हो, जो सोसाइटी के लिए सेफ हो, जो ह्यूमन वेलफेयर को टॉप पर रखता हो, बजाय कि प्रॉफिट के। तो ठीक है, तो बोला गया it calls for sustainable marketing, क्योंकि जब आप सोसाइटी के फ़ायदे के लिए कुछ बना रहे हो तो सस्टेनेबल marketing भी होती है, सोशली और एनवायरमेंटली वो एक तरीके की रिस्पॉन्सिबल marketing आप करते हो। तो ये जो कॉन्सेप्ट है वो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पर फोकस करता है और सजेस्ट करता है कि हमको लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म में सक्सेस तभी मिलेगी जब हम सोसाइटी का वेलफेयर करेंगे। तो यहाँ पे their needs plus society first वाला जो है लॉजिक हम लेके चलते हैं, तभी आप बेटर बिजनेस कर पाओगे कि आप कस्टमर की नीड्स देखो और सोसाइटी को आगे रखो, then आप बेटर बिजनेस कर पाएंगे। तो ये societal ऑब्जेक्टिव हमको बोलता है, कॉन्सेप्ट हमको बोलता है। holistic concept की बात करें तो holistic marketing जो है वो रिकॉग्नाइज करता है सब कुछ, एवरीथिंग मैटर्स इन marketing, मतलब marketing में जो कुछ भी मैटर करता है उस चीज़ को रिकॉग्नाइज करता है होलिस्टिक मार्केट। तो ये कॉन्सेप्ट जो है वो डेवलपमेंट डिज़ाइन पर बेस्ड है। marketing प्रोग्राम्स इम्प्लीमेंटेशन यहाँ पे हम करते हैं, हम यहाँ जितनी भी प्रोसेस एक्टिविटीज़ हैं उन सबको देखते हैं। holistic marketing concept को आप कुछ इस तरीके से डिफाइन कर सकते हो कि ये एक ऐसी marketing स्ट्रेटेजी होती है जो एक बिजनेस को एज अ होल की तरह कंसीडर करती है कि बिजनेस पूरा बिजनेस है, वो एक एंटिटी नहीं है बल्कि विद वेरियस डिफरेंट पार्ट्स, ठीक है, वो सिर्फ एक एंटिटी नहीं है बल्कि उसके डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स भी हैं। तो बिजनेस एज अ होल वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पे चलता है। तो holistic marketing concept जो है वो डेवलपमेंट पे बेस्ड है कि हमको अपने marketing प्रोग्राम्स को डेवलप करना है, डिज़ाइन इम्प्लीमेंट करना है, फिर ये सारी जितनी भी प्रोसेस है, एक्टिविटीज़ है जो ब्रेड्थ एंड इंटरडिपेंडेंसीज को रिकॉग्नाइज करें, यानी कि हमारे मार्केट की क्या ब्रेड्थ है, क्या इंटरडिपेंडेंसी है, किस चीज़ पर डिपेंडेंट है हमारे जो गुड्स है या हमारी जो marketing स्ट्रैटेजीज़ है। आज के लिए सिर्फ इतना ही। वीडियो को please like share and comment ज़रूर करें। और यहाँ पे हमें कुछ सम ऑफ द मैच भी गिवन है, इसमें बोला गया कि इफेक्टिव डिस्ट्रीब्यूशन बोलता है हमारा production concept, लार्ज स्केल पे अगर आपको सेलिंग करती है करना है तो ये selling concept आपको बोलता है। marketing Concept बोलता है कि जो कंज्यूमर चाहता है आप वही बनाओ, और product concept बोलता है कि आप प्रोडक्ट को इम्प्रूव करो। societal concept आपको बोलता है कि आप societal wellbeing, social wellbeing improve करें। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। थैंक यू सो मच। और प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you so much.